नमस्ते, मैं अनीशा रॉय। आप सबको हृदय के गहराइयों से बहुत सारा प्यार और अभिनंदन। जी तो ये सब्जेक्ट है जिस पे काफ़ी लोगों ने मुझे पूछा था कि मैं soul merging के बारे में बताऊँ, मैं मैंने कौन सा मेडिटेशन किया। दोस्तों, soul merging एक ऐसा प्रोसेस है जो एकदम एंड में आते हैं आपके जर्नी के। Soul merging तभी होती है जब आप जर्नी के एंड में आ चुके होते हो। देखिए, जो शुरू शुरू में ये जर्नी में आए होंगे और जिन्हें लगता है कि क्या कौन सा मेडिटेशन कर लूँ कि डीएम से मिल जाऊँ, ऐसा नहीं होता। एक बहुत बड़ी कंप्लीट प्रोसेस से गुजरना पड़ता है, तभी आपको समझ में आएगा कैसे होता है। Soul merging कब करना चाहिए या कब कर सकते हैं। बिगिनिंग के जो स्टेजेस होते हैं, फर्स्ट स्टेज होते हैं आफ्टर अवेकनिंग। आपका अवेकनिंग जैसे स्टार्ट हो जाते हैं, उसके बाद आपका जो है वो सारे पर्जिंग स्टार्ट हो जाती है। प्लैनेट चीज़ें डायनामिक जब चलते हैं तो उस टाइम पे आपके पर्जिंग होते रहते हैं, आपको ट्रिगर मिलता है, आप फिर रिएक्शन करते हो, आप रोते हो भर भर के, बहुत सारे आपके अंदर से सारे इश्यूज बाहर निकलते हैं, आप अपने आप को हील करते हो, है ना। और उसके बाद आपके जो शैडो साइड्स होते हैं उस पर आप वर्क करते हो, जैसे एंगर, एंगर का इश्यूज़ बहुत रहता है, फियर के इश्यूज़ बहुत रहते हैं, ये सारे इश्यूज़ पे आप काम करते हो। जब बैलेंसिंग आती है, बैलेंसिंग के स्टेज जब आते हैं तो पहले पूरे जितने भी अंदर भर भर के गंदगी था सब क्लियर होते हैं। पर्जिंग होता है तो उसमें आप रोते रहते हो बहुत सारा, मतलब जितने भी इतने पास्ट लाइफ से हो, इस लाइफ से हो, जितने भी प्रॉब्लम्स, ट्रॉमा, पेन सब आपको हील करना पड़ता है। और जो स्टेज आते हैं वो होते हैं बैलेंसिंग। सिर्फ मेडिटेशन करने से बैलेंसिंग नहीं आती है। पहले आपको क्या होता है, आपके अंदर जो इनर टैलेंट होते हैं, जो आपके हिडन टैलेंट होते हैं, जो आपके गॉड गिफ्टेड होते हैं, जैसे मेरा टैलेंट डांस था तो मैंने डांस वांस सब छोड़ रखा था। जब मैं आफ्टर सेपरेशन, जब मैं कार्मिक रिलेशंस में थी तो मैं ये सब भूल गई थी, सिर्फ रोना और परेशान होना। और वो मैं दूसरे वीडियो बनाऊंगी, my journey of distorted to divine. Anyway, तो इसमें क्या है, जैसे आप अपने इनर टैलेंट को बढ़ाते हो, उसको ग्रो कराते हो, आप चाहे सिंगर हो, you know कोई म्यूजिशियन हो, आप कोई योगा टीचर थे, योगा करवा सकते हो, पेंटर हो, आप स्केच करते थे, जो भी आपका टैलेंट था, अच्छा एक्टिंग करते थे, जो भी आपका टैलेंट है, सिंगिंग एंड ऑल, तो आपको उसको ग्रो करते जाना है।
प्लस बैलेंसिंग में क्या होता है, आपके इनर मस्कुलिन इनर फेमिनाइन को बैलेंस करना है, यानी आप में जैसे प्रेम भी है, है ना, प्रेम भी है, करुणा भी है और आ, सब कुछ मतलब अनकंडीशनल लव आप कर रहे हो, अनकंडीशनल लव को आप सीख रहे हो। और उसके साथ साथ आपके जो फिनेंशियल है सिचुएशन, आपके जो लाइफ के अदर इश्यूज है, जो डीएम कैसे होता है ना, कट टू कट, ज़्यादा ज़्यादा इमोशनल होकर बात नहीं करते, ज़्यादा एकदम भाव नहीं देते। तो जब आप अपना बैलेंस करते हो तो आप भी कट टू कट होते हो, आप लोगों से डिस्टेंस बना लेते हो जो लोग आपके लिए सर्व नहीं कर रहे हैं, जो आपके एनर्जी ड्रेनेज करते हैं, जो आपको परेशान करके इतने सालों तक मतलब भटकाते रहे हैं, उन लोगों को आप कट करने लगते हो। तो वो समझ जाओ, आप जब ये सब आइसोलेट हो जाते हो, वो यूनिवर्स को आपको स्टार्टिंग में ही समर्पण करना होता है। जब आप यूनिवर्स को स्टार्टिंग में समर्पण कर देते हो, उसके बाद ये सब प्रोसेस तो आपके साथ चलना ही चलना है, है ना। तो डीएम की तरह आपके बिहेवियर हो जाता है, आप लोगों से कट टू कट बात करोगे, इवन आपके बेस्ट फ्रेंड भी है, आप उसके साथ टाइम वेस्ट करके लंबा गॉसिपिंग करना और पसंद नहीं कर रहे हो, है ना। तो आप फोकस रह रहे हो, अपने भीतर जाने की कोशिश कर रहे हो, आपको बहुत अच्छा लग रहा है मेडिटेशन करना, आपको बहुत अच्छा लग रहा है सेल्फ एनालाइजेशन में रहना, आप मेडिटेशन के बिना रह ही नहीं पा रहे हो। तो आपको समझ में आता है, जैसे आप एक दिन नहीं नहाओगे तो आपके अंदर कैसे इरिटेशन होता है, क्या यार कब नहा लूँ टाइप्स। तो मेडिटेशन नहीं करोगे तो वैसे ही इरिटेशन होगा कि कुछ मिसिंग है सुबह से शाम तक। तो ये बैलेंसिंग होने लगती है। तो इस टाइम पे आप बैलेंस करते हो, DM DF बैलेंस होते हैं, यानी आप शिव शक्ति को, अर्धनारीश्वर के स्वरूप को, है ना, आप बैलेंस करते हो। जब ये बहुत परफेक्टली बैलेंस हो जाते हैं तब शुरू होती है आपके लाइफ के नेक्स्ट चैप्टर। एंड इस टाइम पे आप बहुत अधिक मात्रा में ध्यान में प्रवेश कर जाते हो, गहरे से गहरे ध्यान करते हो। मेरा बताओ तो मैं सुबह चार बजे, साढ़े तीन बजे उठ जाती थी। कभी-कभी तो मैं बिल्कुल मतलब साढ़े तीन बजे उठ जाती थी और कभी-कभी तो मैं रात भर सोती भी नहीं थी। तो एक ही बार मैं ध्यान करती थी, ध्यान करने के बाद जाके फिर मुझे नींद आती थी। जो मुझे एकदम अट्रैक्ट करता था वो मेडिटेशन में करती थी सुबह। तो सुबह छः बजे सात बजे तक वो सब करके फिर मैं सो जाती थी। उसके बाद मैं सच कहूँ, मैं ना आ, कभी मतलब खुद का काम खुद नहीं करना, काम वाले के ऊपर डिपेंड करना, काम वालों के ऊपर डिपेंड करना, वो कर देंगे ये कर देंगे, है ना, एकदम अलग ही स्टाइल का रहना। तो फिर वो जब 2020 में सिचुएशन आया लॉकडाउन के, तो मैंने अपना सारा कपड़े धोने से लेके हर काम खुद करने लगी। पूजा तो करती थी और मैंने अपना लाइफस्टाइल को चेंज किया। आप मेरे पिछले वीडियोस में जाओ स्टार्टिंग के, तो आप देखो कैसे मैं इंडोर प्लांट्स के साथ रहती थी।
तो प्लांट्स के साथ टाइम बिताती थी बहुत ज़्यादा और उससे हार्ट चक्र ओपन हो जाते अपने आप। है, मिट्टी के घड़ा यूज़ करो, कॉपर के अंदर पानी रख के पीने का क्या क्या फ़ायदा है। तो ये मैंने एग्जीबिशन स्टार्ट किया और मैं ये सब घर में भी इम्प्लीमेंट की, मम्मी को सिखाई, लोहे के कढ़ाई, एल्युमिनियम यूज़ नहीं करना है, हमें किस तरह से फिर लाइफ को चेंज करना है, सॉल्ट से हमें कैसे पानी में अगर हम सॉल्ट डाल के नहाएँ, तो ये सारे नॉर्मल जो साइंटिफिकली भी प्रूवन है और जो हम कर सकते हैं वो मैंने सब कुछ किया। ये सारे आपको करना है। ये सारे चीज़ें आप जब करते रहते हो ना तो आपके बैलेंसिंग हो जाती है। इनर मस्कुलिन इनर जब बैलेंसिंग हो जाते हैं, आपको खुद ही फील होगा कि आप एकदम रिलैक्स रहने लगे हो, है ना, परम परम सुख महसूस करने लगे हो, आप बिन वजह खुश रहने लगे हो, आपको ना डीएम को याद करने की ज़रूरत हो रही है, ना आप कुछ कर रहे हो, आप अपना काम कर रहे हो, ठीक है, जो भी आप काम कर रहे हो उसमें आप बहुत हैप्पी हो। ये हैप्पी वाला स्टेट आपको आना है। ये हैप्पी वाले स्टेट जब आपको आ जाएंगे ना, परम आनंद की अनुभव, ये परम आनंद की अनुभव आप जब कर लोगे तब आप समझोगे। और एक दिन नहीं कि आज अनुभव कर लिया और दो दिन बाद फिर रो रहे हो, ये एक साल डेढ़ साल तक मेरे साथ रहा कि मैंने अनुभव किया। जी हाँ, तो वो पर्जिंग आपका कंप्लीट हो जाता है और उसके बाद आप आ, कोई ऑब्सेशंस के एनर्जी में नहीं रहते हो, लास्ट ये सब के एनर्जीज में नहीं रहते हो। तो आपकी जो सो इन जो रिवर्थ के प्रोसेस थे ना, रिवर्थ के प्रोसेस के बाद ये सारी चीज़ें आपके साथ स्टार्ट होती है। कुंडलिनी शक्ति, कुंडलिनी शक्ति का जागृत होता है, मतलब आप मूलाधार चक्र से सहस्त्रार चक्र तक माँ कुंडलिनी को जगा चुके हो। आदि पराशक्ति माता, ठीक है, वो कुंडलिनी शक्ति जब आपके सहस्रार तक पहुंचते हैं, वो स्टेज होता है माँ कुंडलिनी के जागरण। इससे पहले आपको बहुत ज़्यादा ध्यान, मेडिटेशन, साधनाएं करनी होती है। ऐसा नहीं है कि थोड़ी सी भी कर लिया और हो गया, और बाकी सारे चेंजेस आपके अंदर आना आवश्यक है। ये सारे चेंजेस आप कर लेते हो, माँ कुंडलिनी की जागरण हो जाती है, तो आपका एक बड़ा अध्याय कंप्लीट होते हैं। ये सेवन चक्र activetion के बाद आपके जो बाकी chakras है वो माँ कुंडलिनी शक्ति आपको डायरेक्ट करके देते हैं। तो वहाँ जैसे आपके आदर्श chakras होते हैं, वहाँ पे जैसे मुझे ये आईब्रोज के लास्ट कॉर्नर के बाद कान के ऊपर बहुत ज़्यादा मतलब मूंगी काट रहे हैं, कुछ हो रहा है अंदर ही अंदर, तो मतलब पता चलता है कि कुछ हो रहा है।
दोनों साइड पे हो रहा था। तो ये सारे चीज़ें, ये सिम्टम्स है। और अगर आपके चक्रास में कहीं ब्लॉकेज है तो माँ कुंडलिनी शक्ति जागेगी नहीं, मतलब अटक जाएंगे, चक्रल में जाके अटक सकते हैं, थ्रोट चक्रा में जाके अटक सकते हैं। तो आपको पहले चक्रास को बहुत अच्छे से क्लियर करना है, चक्रास के हीलिंग करनी है, चक्रास के हर कलर्स को आपको देखना है, हम्म, चक्रास के जो बेनिफिट्स है उसको आपको समझना है कि हाँ मेरा चक्रास तो परफेक्ट है, ना मुझे फियर के इश्यूज है, ना मुझे डर लग रहा है, ना कोई लस्ट, ना कोई ऑब्सेशन, ना कुछ भी। तो ये सारे चीज़ें जब क्लियर होते हैं तब जाके कुंडलिनी जागरण होती है। एंड कुंडलिनी जागरण के बाद कुंडलिनी माता आपके ट्वेल्व chakras को जागृत करते हैं। और ये ट्वेल्व chakras जब जागृत होते हैं उस टाइम पे आपके मार्खविक फील्ड तैयार होता है। अपर मार्खविक यानी शिव, लोअर मार्खविक यानी शक्ति। तो ये फील्ड परमानेंट तैयार हो जाती है जब कुंडलिनी माता स्वयं तैयार करती है। उस टाइम पे अगर आप मेडिटेशन करते हो तो आपको दिखेगा वो क्लॉकवाइज घूम रहे हैं। मुझे दिखता था मैं क्रिस्टल पिरामिड के अंदर हूँ, ठीक है, क्रिस्टल पिरामिड के अंदर हूँ और मार्कविक फील्ड मेरे जो इनसाइड में तैयार हो गई थी वो आउटसाइड में भी रिफ्लेक्ट होने लगी। तो ये पोजीशन पे आने के बाद जब आप एकदम इतने स्ट्रांग हो जाते हो, कुछ भी ब्लैक मैजिक हो, कुछ भी गलत चीज़ हो, कोई भी गलत स्पेल हो, आपको और अटैक नहीं कर पाएंगे। उसके बाद आप मर्जिंग मेडिटेशन के लिए, soul merging meditation के लिए तैयार होते हो। मुझे डिवाइन ने गाइड किया तब मैं soul merging meditation में गई। बार बार मुझे soul merging, soul merging, soul merging हो रहे थे, बार बार वीडियोस सामने आ रहे थे। एक यूट्यूब में ही है, उसका लिंक मैं दे दूंगी नीचे, क्योंकि ये सबसे टफेस्ट प्रोसेस है। Soul merging last end and the toughest process है, क्योंकि अगर आपके डीएम इम्बैलेंस है, आप खुद इम्बैलेंस हो और आप soul merging meditation करने बैठ जाओगे तो वो अच्छे इफेक्ट तो नहीं आएंगे ना डियर, वो साइड इफेक्ट आ सकता है। तो जो लोग अपने गुरुज़ के अंडर में है, जो किसी न किसी गुरुज़ को फॉलो कर रहे हैं, जो उनसे आ, मतलब इनर वर्क लेते हैं, करते हैं, वो अपने गुरुज़ को ज़रूर पूछें और वो ज़रूर आपको गाइड करेंगे, जैसे बोलेंगे अपने गुरु का सुने। और अगर आप आ, मतलब हमारे साथ रेजोनेट कर रहे हो तो मैं वो दे दूंगी एक लिंक, वो आप कर सकते हो। सिंपली आपको बैठना होता है आंख बंद करके, आर्कएंजल माइकल को आप रिक्वेस्ट करो, फिर आपके डीएम के हायर सेल्फ को आप रिक्वेस्ट करके बुलाओ, वो आके बैठ जाएंगे, आपको दिखाई देंगे, जैसे भी जिसके साथ जैसा अनुभव होता है। और फिर आपके वो मेडिटेशन के थ्रू आप करो, पहले क्लियर करो एंड कॉर्ड को फिर जोड़ो और उसके बाद आप soul merging meditation complete कर सकते हो। लेकिन अगर आप ये लास्ट स्टेज यानी ट्वेल्थ स्टेज पे पहुँचे हो। स्पिरिचुअलिटी में अगर आप ट्वेल्थ पास करने के लिए ट्वेल्थ स्टेज में यानी 12 chakras आपके एक्टिवेट हो चुके हैं, आप उसके बाद ही करोगे तो आपको रिजल्ट मिलेगा। थैंक यू सो मच दोस्तों। अगर आप सबको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना।